का इस्तमाल कर रहे हैं इसमें करांतिकारी बदलाव आएगा बिल्कुल ही नए नियम आ जाएंगे हम ब्लू अर्थ रवस्था 2.0 की ओर आगे बढ़ रहे हैं हम एक स्कीम लाना चाहते हैं हम चाहते हैं कि जो तटीयक शेत्र हैं वो तरक्की करें हमारे जो समंदर से जुड़े हुए लोग हैं उनको फाइदा हो इसके लिए एक स्कीम लांच की जाएगे जो भी परियटन केंद्र हैं उनका विस्तरत विकास हो सके ये सुनिश्चित करेंगे G20 का की हमने अध्यक्ष्टा बहुत सही तरीके से की और इसकी 60 जगह यहां पर ध्यक्ष्टा की गई और इसे जो विविद्टा थी ये पूरी दुनिया के सामने भारत की विविद्टा आई और भारत के जो आकरशक शेत्र हैं वो दुनिया की नजर में आएं और इसे परियटन को फाइदा होगा हमारा जो मध्यम वर्ग है और हमारा जो मध्यम वर्ग है वो खुब भूमना चाहता है और हम जो इसके साथ धार्मिक परियटन को भी जोड़ना चाहते हैं जो कि इसमें बहुत ही साथ विकास की संभावनाई हैं जिससे स्थानी इस तर पर उद्यमों को फाइदा मिलेगा जो राज्य हैं उनको हम प्रोथ साहिद करेंगे हम चाहते हैं कि जो उनके जो राज्य हैं उनके पास जो आकरशक परियटन केंदर हैं हम इसके लिए एक रूप रेखा तयार करेंगे हम चाहेंगे कि जो उच्च गुनवत्ता वाले जो सेवाएं हैं वो लोगों को उपलब्द कराई जा सके परियटन के क्षेतर में अपार संभावनाई हैं और ऐसे में उन्हें दीर बिकालिक जो कर्ज है वो भी हम उपलब्द कराना चाहते हैं जो भी परियटन के क्षेतर में आगे बढ़ना चाहते हैं और हम अगर अपने घरेलू परियटन की बात की जाए तो मानिय स्पीकर महोद रै हम बताना चाहेंगे कि जो हमारे बंदरगा हैं उनके साथ संपर्ग बढ़ाना चाहते हैं और साथ जो हमारा परियचन का जो इंफ्रस्ट्रक्चर है आधार भूत धाचाए उसको बढ़ाना चाहते हैं इसमें हम लक्षद्वी जो हमारे 30 क्षेत्र हैं जैसे लक्षद्वी उनको भी हम जोड़ना चाहते हैं इससे हमें रोज़गार के मौके बढ़ाने में भी मदद मिलेगी हम निवेश भी बढ़ाने में हमें फायदा मिलेगा अगर हम FDI की बात की जाए इसमें बड़े पैमाने पर बढ़ा है और एक स्वर्णिम क्षेत्र शुरू हुआ है FDI में और 2005 से 2014 तक में ये उतना अच्छा नहीं था लेकिन हम इसको और आगे बढ़ाना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि जो द्विपक्षिय समझोते हैं हमारे विदेशी सहयोगियों के साथ हम ये चाहते हैं कि FDI का मतलब फॉरें डिवलप्मेंट ही नहीं फर्स्ट डिवलप्मेंट इंडिया भी है हम चाहते हैं कि विक्सित भारत के लिए राज्यों का भी राज्यों में भी सुधार किया जाए हम ये चाहते हैं कि कई कदम खाये जाएं राज्यों में ताकि जो हमारी सोच है विक्सित भारत की उसको सही तरीके से अमल में लाये जा सके 75,000 करोड रुपए का हम आवंटन की करेंगे 50 साल का रिन मुक्त कर्ज होगा ताकि जो उन चुनोतियों को हासिल करना चाहते हैं जो भी राज़सरकारे इसमें आगे बढ़ना चाहते हैं उनको हम ये फायदा देंगे अगर सामाजिक बदलाव की बात करें तो हम एक उचस तरिये कमिटी का गठन करेंगे ताकि जो चुनोतियां हमारे सामने आ रही हैं जो तीरी से बढ़ती आबादी की जो चुनोतियां हैं और जो जन संख्य की बदलाव हो रहा है यानि डिमोग्राफिक चेंज हो रहा है उसको निपटने के लिए कमिटी बनाएंगे हमारी जो कमिटी है वो व्यापत तरीके से इंचनोतियों का सामना कर पाएगी ताकि हम विक्सित भारत की लक्ष को हासिल कर सकें अमरत काल को कर्तव यकाल के तौर पर हमारी सरकार इस बात को लेकर समर्पित है कि आर्थ विवस्था आगे बढ़े तेजी से विकास हो और साथी साथ जो लोगों के लिए अपनी संभावनाओं को अच्छे तरीके से अमल में ला सकें उनको इस्तमाल कर सकें उनकी आकांक्षाओं को पूरा कर सकें हमारे देश के गणतंत्र के 75 साल में हमने ये प्रधान मंत्री ने कहा था कि हम राश्ट्री विकास के लिए समर्पित हैं हम चाते हैं कि लोग नई आकांक्षाओं करें नए लक्षे हासिल करें और भारत आगे नई चुनोतियों के लिए तैयार है और ये हमारा कर्तव विकाल भी है 2014 से पहले जितने भी चुनोतियां थी उनको हमने पार पा लिया है और हमने आर्थिक प्रबंधन बेहतर किया है और हमने बेहतर शासन दिया है हम एक टिकाओ आर्थिक व्रिद्धी की दर बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं और इसके लिए हमने सही नीतियां अपनाई है हमारे नियत सही है और हमने सही कदम उठाए है हमने जुलाई 2024 के जो फुल बजट में हम पेश करेंगे उस वक्त हम एक विस्तरित रोड मैप प्रस्तुत करेंगे विकसित भारत के लिए और संशोधित जो एस्टिमेट है 2023-2024 का जो रिवाइस एस्टिमेट है कुल प्राप्ती जो की कर्ष के अलग है वो 27.6 लाग करोड है इसमें से टैक्स प्राप्तियां 23.24 लाग करोड रुपए है और संशोधित एस्टिमेट की अगर बात की जाए 44.9 लाग करोड रुपए खर्च है संशोधित और जो रिविन्यू रिसीट है वो 30.03 लाग करोड रुपए है और बजट का जो अनुमान था उससे ये ज्यादा है और ये दिखाता है कि हमारा मजबूत विकासदर आगे बतरार रहेगी और राजकुशी घाटे की अगर बात की जाए तो ये 5.8 है अर्फवस्था का बजट एस्टिमेट अगर बात की जाए 2024-25 के बजट की अगर बात की जाए तो 2024-25 में कुल प्राप्ती जो की रहने का अनुमान है वो 30.8 शूनिय लाक करोर रुपए हो सकती है और 46.77 लाक करोर रुपए हो सकती है और टैक्से प्राप्ती जो है वो 26.07 लाक करोर रहने का अनुमान है हम जो पूंजिकत व्याय के लिए जो राज्य के लिए स्कीम हमने शुरू की थी वो 1.3 लाक करोर रुपए के आवंटन के साथ जारी रहेगी हम जो वितिय मजबूती की और हम आगे बढ़ते रहेंगे जैसा कि हमने 2021-22 में एलान किया था हम चाहते हैं कि जो राजकोशी घाटा है उसको 4.5 प्रतिशत से नीचे 2025-26 तक ले आएं जो राजकोशी घाटा 2024-25 में जो रहने का अनुमान है वो 5.1 प्रतिशत रह सकता है जीडीपी का सकल घरेलू उत्पाद का 5.1 प्रतिशत रह सकता है अगर सकल कर्ज की बात की जाए तो 24-25 में उसका अनुमान है वो 14.1 एक तीन लाग करोड हो सकता है इन दोनों को